आज है 18 अक्टूबर और हम शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. पहला है international day for eradication of poverty, ये 17 अक्टूबर को था और इसकी थीम थी dignity for all in practice, ठीक है। उसके बाद इंडियन एज, ये एक मैगजीन है, ई मैगजीन होगी जो फर्टिलाइजर्स के लिए होगी, ठीक है। उसके बाद पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स, इसको पब्लिक अफेयर्स सेंटर ने लॉन्च किया है, ठीक है। इसमें जो बड़े स्टेट्स हैं उसमें हरियाणा का पहले रैंक है, उसके बाद तमिलनाडु, केरला, छत्तीसगढ़, पंजाब, कर्नाटका, ठीक है, रैंकिंग वाइज है ये। और स्मॉलर स्टेट्स में सिक्किम पहले पर है, दूसरे पर हिमाचल, तीसरे पर उत्तराखंड। और उसके बाद प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, इसके तहत one nation one fertiliser scheme launch की गई है। One nation one fertiliser scheme है क्या? इसमें जितने भी फर्टिलाइज़र कंपनीज हैं या स्टेट ट्रेडिंग एंटिटीज़ हैं, फर्टिलाइज़र मार्केटिंग एंटिटीज़ हैं, उनको कहा गया है कि वो जो भी फर्टिलाइज़र बेचती हैं उसको भारत ब्रांड नाम से बेचें, ठीक है। जैसे यूरिया, डीएपी, एमओपी, एनपीके ये सब हैं, तो इनके आगे भारत लग जाएगा, Bharat urea, Bharat DAP, Bharat MOP, Bharat NPK वगैरह, ठीक है। और कंपनीज जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो अपना नाम उसमें शो करेंगी जो भी पैकेट होगा यूरिया या फर्टिलाइज़र का, ठीक है। और लेकिन वो एक तिहाई पे ही होगा और बाकी पे इसका नाम होगा भारत ब्रांड का, ठीक है। और इसमें आ, मतलब इसका मेन उद्देश्य है कि जो भारत के जो फर्टिलाइज़र्स हैं उनको प्रमोट करना है। उसके बाद पीएम किसान समृद्धि केंद्र, ये क्या है? ये एक वन स्टॉप शॉप है जहाँ फार्मर्स के लिए जो उनके लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो अवेलेबल रहेंगी फार्म सेक्टर्स के लिए, वो चाहे प्रोडक्ट हो या सर्विसेज हो, दोनों ही वहाँ अवेलेबल होगा। ये जो केमिकल और फर्टिलाइज़र मिनिस्ट्री है उसका इनिशिएटिव है। और इसमें जो ये किसान समृद्धि केंद्र होंगे वो जैसे किसानों को क्रॉप के लिए कोई एडवाइजरी चाहिए, सॉइल या सीड या टेस्टिंग फैसिलिटी के लिए कोई सहायता चाहिए, ठीक है, आ, कोई बीज वगैरह जैसे आ, किसी भी जो क्रॉप्स होती हैं उनकी जो अलग अलग वैरायटी के बीज आते हैं या पेस्टिसाइड, ठीक है, ये इन सबको वो अवेलेबल कराएंगे। इवन अगर इक्विपमेंट या मशीनरी चाहिए होगी तो वो भी उनको अवेलेबल कराएंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर क्रॉप से रिलेटेड कोई भी एडवाइजरी चाहिए, फार्म प्रैक्टिस से रिलेटेड कोई एडवाइजरी चाहिए तो कृषि विज्ञान केंद्र होंगे, ठीक है, उसके तहत इनको ये सुविधा मुहैया कराई जाएगी। और किसानों में अवेयरनेस फैलाया जाएगा कि किस तरह के फर्टिलाइज़र यूज़ करने चाहिए या कितना इसमें जो है खाद वगैरह चाहिए, ठीक है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन से ज़रूरी होते हैं, ये सब का उनको नॉलेज दिया जाएगा। उसके बाद है नेशनल हाईवेज इंफ्रा ट्रस्ट, ये national highway authority of India द्वारा ये स्पॉन्सर्ड ट्रस्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। इसमें जो गवर्नमेंट का नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है उसमें जो भी प्रोजेक्ट है उनको सपोर्ट करने के लिए ये बनाया गया है। ये नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन 2019 में लॉन्च किया गया था। इसके तहत बॉन्ड्स इशू किए जाएंगे बीएसई और एनएसई में, ठीक है।
जो इनविट है, इनविट की बात करें तो ये भी एक तरह से जैसे म्यूचुअल फंड्स होते हैं, ठीक है। म्यूचुअल फंड क्या होता है कि उसमें कई लोग अपना पैसा लगाते हैं, एक कॉमन फंड होता है, उसमें कई लोग अपना पैसा डालते हैं और फिर उस फंड को किसी दूसरे स्टॉक में इन्वेस्ट किया जाता है, ठीक है, ताकि जो भी प्रॉफिट मिलेगा फिर वो सब में शेयर होता है। तो वैसे ही इस इसमें जो इस फंड में जो पैसा आएगा उसको फिर किसी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया जाएगा, ठीक है। और क्योंकि ये बीएसई और एनएसई पर भी ये जो है लिस्टेड होगा तो जो प्रॉफिट होगा वो सबको मिलेगा। उसके बाद tele mental health assistant and networking across state, जिसको टेली मानस नाम दिया गया है शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है। ये वर्ल्ड मेंटल हेल्थ के दिन लॉन्च किया गया था और इसका उद्देश्य था कि जो मेंटल हेल्थ सर्विसेज हैं उनको टेलीफोन के माध्यम से प्रोवाइड किया जा सके, ठीक है, इंडिया में कहीं भी और जहाँ पे नहीं अभी ये सुविधा पहुँची है वहाँ पर भी, ठीक है। ये यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री का इनिशिएटिव है और एक संस्था है निमहांस करके, ठीक है, उसने ही ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है, मतलब वो इसको इम्प्लीमेंट कर रही है निमहांस और international institute of information technology Bengaluru, ठीक है। ये दो संस्थाएँ हैं जो इसको इम्प्लीमेंट कर रही हैं एक तरह से। और ये दो दो चरण दो चरण में ये सिस्टम बनाया गया है, जैसे टीयर वन टीयर टू, ठीक है। टीयर वन में क्या है कि ट्रेन काउंसलर होंगे या मेंटल हेल्थ स्पेशलिस्ट होंगे जो आ, मतलब एडवाइस देंगे, और टीयर टू में उनसे भी जो नेक्स्ट लेवल है, जैसे डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम या मेडिकल कॉलेज या जो भी आ, क्या कहते हैं ई संजीवनी प्रोग्राम के तहत जो भी जुड़े हैं, ठीक है, वो लोग इस सुविधा में पार्टिसिपेट करेंगे। फिर है ग्रीन क्रैकर्स। ग्रीन क्रैकर्स क्या हैं? ये लो इमिशन क्रैकर होते हैं, मतलब इससे कम नॉइज़ पोल्यूशन और एयर पोल्यूशन होता है। इसमें जो हार्मफुल केमिकल रिलीज होता है वो भी कम होता है, थर्टी परसेंट कम है जो रेगुलर क्रैकर्स होते हैं उनसे, ठीक है। हार्मफुल केमिकल कौन कौन से हैं? Sulphur, nitrates, arsenic, magnesium, sodium, lead, barium, ठीक है। ये केमिकल्स यूज़ होते हैं अलग अलग, उसमें जो लाइट निकलती है, किसी कोई पटाखा लगाते हैं तो रेड निकलता है, उसमें से येलो निकलता है, ठीक है। तो वो जो लाइट होता है वो इन केमिकल्स की वजह से आता है उसमें, ठीक है। साउंड तो ऑब्वियस सी बात है वो उनके फटने की वजह से आता है, ठीक है। और इनकी जो नॉइस रेंज है वो सौ से एक सौ तीस डेसिबल्स तक है, ठीक है। और इनके लिए एक क्यू आर कोड भी दिया जाता है कि चेक कर सकें ये ग्रीन क्रैकर हैं या नहीं। और इनको डेवलप किया है council of scientific and industrial research organisation ने, ठीक है। तीन चार तरह के थे, जैसे श्वास है, श्वास में जो होता है कि वो वाटर रिलीज़ करता है, ठीक है, और जो डस्ट पार्टिकल होते हैं इसलिए वो सेटल हो जाते हैं, तो एयर पोल्यूशन कम होता है। स्टार में पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फर को कम किया गया है ताकि जो पर्टिकुलेट मैटर होता है उसका प्रोडक्शन कम हो, मतलब पटाखों की वजह से भी पार्टिकुलेट मैटर जनरेट होता है, ठीक है। और सफल सफल में मैग्नीशियम इस्तेमाल किया गया है, एल्यूमिनियम को हटाया गया उसमें, ठीक है, क्योंकि एल्यूमिनियम जो है वो ज़्यादा नॉइज़ प्रोड्यूस करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है, तो इनकी नॉइज़ कम रखने के लिए मैग्नीशियम का इस्तेमाल किया गया है। जो कन्वेंशनल फायर क्रैकर्स होते हैं उसमें चारकोल और थर्माइट के साथ साथ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी यूज़ होते हैं, जैसे नाइट्रेट या क्लोरेट, सल्फर एजेंट और कलरिंग एजेंट, ये सब इस्तेमाल करके एक जो कन्वेंशनल फायर क्रैकर होता है वो बनते हैं, ठीक है। और इसमें कई सारे सॉल्ट भी यूज़ होते हैं, जैसे स्ट्रोंटियम के, सोडियम के, बेरियम के, क्या कैल्शियम और कॉपर वगैरह के। कुछ मेटल्स भी यूज़ होते हैं जिससे पार्टिकुलेट मैटर जनरेट होता है। और इनकी जो साउंड भी होती है वो 160 से 200 डेसिबल्स तक होती है। फिर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019, इसमें जो सिटीजनशिप एक्ट 1955 था उसको अमेंड किया गया था। और इसमें बताया गया था कि जो कुछ कंट्रीज़ हैं भारत की जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं जैसे पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, यहाँ पे जो उनकी माइनॉरिटीज़ हैं हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी और क्रिश्चियंस, इनको अगर ये 2014 दिसंबर 31 2014 के पहले इंडिया में आ गए हैं तो इनको नागरिकता प्रदान की जाए। और जो जो क्रिमिनल केस होते हैं इनके खिलाफ फॉरेनर एक्ट और पासपोर्ट एक्ट के तहत उनको भी हटाया जाए, ठीक है। क्योंकि वो जो दोनों एक्ट हैं वो अगर कोई इलीगल एंट्री करता है इंडिया में तो उसके खिलाफ क्या कहते हैं केस हो जाता है इलीगल एंट्री का, ठीक है। फिर उनको डिपोर्ट किया जाता है पकड़ के। और जो ऐसे ही केस फिर जो श्रीलंका से माइग्रेंट आते हैं उनके लिए भी था, तो उनके लिए कहा गया कि उनके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाया गया है, उसके तहत ही किसी भी माइग्रेंट या रिफ्यूजी को हमारे यहाँ शरण दी जाती है। ये श्रीलंका और म्यांमार दोनों के लिए बनाया गया था। फिर है multi dimensional poverty. Multi dimensional poverty क्या होता है, जब मतलब नॉर्मली माना जाता है कि गरीब होता है जिसके पास पैसा नहीं होता, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता। सिर्फ जिनके पास पैसा नहीं होता वही गरीब नहीं होते हैं। गरीबी के भी और भी आयाम होते हैं, जैसे किसी की हेल्थ ख़राब होती है, न्यूट्रिशन सही नहीं मिलता, उनको पा, उनके पास पानी नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, या उनके पास अच्छा काम नहीं है, ठीक है, स्कूलिंग नहीं है, तो ये सब भी आयाम होते हैं गरीबी के। जब ये सारे आयाम मिलते हैं तो उसको मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी कही कही जाती है, ठीक है। और इसमें यही बताया गया, जैसे वर्ल्ड बैंक है उसके हिसाब से अगर कोई one point nine zero dollar नहीं कमा रहा है एक दिन में, ठीक है, तो वो गरीब है। वो एक डायमेंशन है, रुपया पैसा एक डायमेंशन है गरीबी का। और ये सारे जो अलग अलग इलेक्ट्रिसिटी, वर्क, स्कूलिंग, वाटर, ये सब, हेल्थ, ठीक है, ये सब उसके अलग अलग डायमेंशन है गरीबी के। तो इसी के लिए global multi dimensional poverty index निकाला जाता है, ठीक है। उसमें ये कई सारे इंडिकेटर्स देखे जाते हैं, ठीक है। जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स होता है उसको दो संस्थाएं मिलकर निकालती हैं, Oxford poverty and human development initiative और यूएनडीपी का ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ऑफिस, ठीक है। इसमें तीन डायमेंशन होते हैं और दस इंडिकेटर का इस्तेमाल किया जाता है। वो डायमेंशन कौन कौन से हैं? हेल्थ है, हेल्थ में दो हैं, न्यूट्रिशन और चाइल्ड मोर्टेलिटी। फिर है एजुकेशन, एजुकेशन में दो हैं, ईयर्स ऑफ स्कूलिंग और स्कूल अटेंडेंस। उसके बाद standard of living, standard of living में छः हैं, ठीक है, छः इंडिकेटर्स हैं। Cooking cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing और एसेट्स।
फिर है global multi dimensional poverty index 2022, इसमें बताया गया कि इंडिया में पिछले 15 सालों में 415 मिलियन लोग गरीबी रेखा से ऊपर उठे हैं, ठीक है। ये 2005-6 से लेकर 2019-21 तक का डाटा था। इसमें बताया गया कि जो पहले 10 साल है उसमें 2/3 लोग गरीबी रेखा से ऊपर उठे हैं और उसके बाद 1/3 लोग उसके अगले 5 सालों में, ठीक है। और जो इंसिडेंस ऑफ पॉवर्टी था वो 55.1% जो 2005-6 में था, वहाँ से घट के 16.4% तक आया 2019-21 में, ठीक है। और ओवरऑल वर्ल्ड में देखा जाए सबसे ज़्यादा गरीब लोग सब सहारन अफ्रीका में हैं, और वहाँ पे 57.9 करोड़ लोग गरीब हैं, ठीक है। और साउथ एशिया में 38.5 करोड़ लोग गरीब हैं, ठीक है। इंडिया में बिहार सबसे पूरे स्टेट रहा और यहाँ पे सबसे तेज़ गरीबी गिरती हुई देख, देखने को भी मिली है, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे CurrentAffairs. सुनने के लिए धन्यवाद।